Amitabh Bachchan Nay Ranveer Singh Ko Aesa Kiya Kaha Jo Wo Kabhi Bhool Na Saky. भारतीय मारूफ अदाकार ranveer singh अपने मुनफरिद फैशन सेंस के सबब पहचाने जाते हैं। लिबास के इंतखाब में इनकी पसंद सबसे अलग है। ताहम एक मर्तबा amitabh bachchan ने इनके अनोखे लुक को देखकर इन्हें कुछ ऐसा कहा जो वो भुलाए नहीं भूल पाते। इन दिनों ranveer singh अपनी जल्द रिलीज होने वाली फिल्म rocky aur rani ki prem kahani की प्रमोशन में मसरूफ हैं और इसी सिलसिले में इन्होंने एक इंटरव्यू दिया जहां शो के मेजबान ने इनसे पूछा कि क्या कभी कोई लिबास पहनने पर आपको पछतावा हुआ। बॉलीवुड के मकबूल तरीन फिल्म बैंड बाजा बारात से अदाकारी की दुनिया में कदम रखने वाले ranveer singh ने इस सवाल के जवाब में एक दिलचस्प वाक्य बताते हुए कहा कि मैंने एक तकरीब में शिरकत की जहां मैं एक बहुत महंगा लिबास पहनकर गया था। उन्होंने बताया कि हम बात ही कर रहे थे कि मैंने लेजेंडरी अदाकार amitabh bachchan से पूछा कि मैं कैसा लग रहा हूँ। ranveer singh ने बताया कि मुझे लग रहा था कि मैं दुनिया का सबसे हसीन सूट पहना हुआ हूँ, लेकिन amitabh bachchan ने मुझसे जो कहा वो सुनकर मैं हैरान रह गया। इन्होंने बताया कि बॉलीवुड के शहंशाह ने इनसे कहा कि बेटा तुम पौधा लग रहे हो। ताहम ये सुनकर मुझे अपने लिबास के इंतखाब पर पछतावा हुआ।